बिहार के पटना साहिव लोगसवा सीट के लिए इस बार मुकाबला दिल्चस्प है यहां से केंद्री मंत्री रवी शंकर प्रसाद मैदान में हैं तो उनको टक कर देने के लिए कभी उनके साथ ही रहे विजेपी के बागी नेता सत्रों सिना है प्रवी शंकर प्रसाद जगे जगे जनसभा को जन्मत को अपने पक्ष में साधने की कोशिस कर रहे हैं लोगसभा चुनाओं के छटे चरण के तहट कल रविवार को हरियाना के सभी 10 संसिदी सीटों पर मतदान कराया गया जोहां करीब 70 संसिदी वोटिंग हुई लेकिन फरीदावास संसिदी सीट पर एक पोलिंग बूद पर पोलिंग एजेंट के महिला मतदाताओं पर मतदान प्रवावित करने और उनकी जगे वोट डालने के आरोप में गिरफतार किये जाने के बाद उन पर केस दर्च कर लि दरसल धर्मेंद्र के बड़े बेटे सनी देवल बिजेपी के टिकेट पर पंजाब की गुलदासपूर्ण लोगसवा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं उनकी खिलाप कॉंग्रिस के उमिदवार और बल्राम जाखड के बेटे सुनील जाखड उमिदवार हैं धर्मेंद्र अगर पता होता कि गुलदासपूर में हमारे दोस्त बल्राम जाखड के बेटे सुनील जाखड सनी के सामने चुनाव मैदान में हैं तो शायद सनी को यहां से चुनाव नहीं लड़वाता हमने तो खुद उनके लिए चुनाव में कैम्पेंड किया है 19 माई को आखरी चरण में चंडीगड की सीट पर वोटिंग है चंडीगड में बिजेपी और कॉंगरिस के बीच सीधा मुकाबला है बिजेपी ने जहां अपने मौजूदा सांसत किरन खेर पर भरोसा जताया है तो कॉंगरिस ने पवन बंसल को मैदान में उतारा है पवन बंसल 2014 में किरन खेर से चुनाव हार चुके हैं किरन खेर को उमीद है कि चंडीगड उनके काम और मोधी सरकार के नाम पर वोट देगी किरन खेर छोटी छोटी सवाएकर अपने लिए वोट मांग रही है वहीं दिल्ली में मौसं बिभाग ने स्टों बार को हलकी बारिश होने की संभावना व्यक्ती है इससे लोगों को चुबती और जलती गर्मी से राहत मिल सकती है मौसं बिभाग ने अनुमान लगाया है कि 13, 14, 15 माई को राजधानी दिल्ली के साथ साथ NCR के दूसरे शहरों, नौयडा, गाज्याबाद, परीदाबाद, गुरुग्राम के अलग-अलग हिस्तों में हलकी बारिश होने की संभावनाए है